Class 10th science chapter 11 मानव नेत्र और रंग बिरंगा संसार। इसके अंतर्गत एक बहुत महत्वपूर्ण जिक्र आता है कि तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत क्यों होते हैं। तो तारे, जब हम तारों को देखते हैं पृथ्वी से तो वो हमें आकाश में टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। तो इसका क्या कारण है? वास्तव में जो इसका कारण है वो है कि जो तारों का प्रकाश होता है वो पृथ्वी के वायुमंडल में जैसे ही आता है तारों का प्रकाश, तो यहाँ वायुमंडल में उसका अपवर्तन होता है। तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। वायुमंडलीय अपवर्तन का मतलब है पृथ्वी के वायुमंडल के कारण प्रकाश का अपवर्तन। तो क्या समझे हम कि तारों के प्रकाश के पृथ्वी के वायुमंडल में वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। ऐसा कैसे होता होगा? होता क्या है कि पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश से लेकर, ये यहाँ देखिए तारों का प्रकाश पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर रहा है, तो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश से लेकर उसके पृष्ठ तक पहुँचने, मतलब बिल्कुल नीचे पृथ्वी तक पहुँचने तक तारे का प्रकाश क्या होता है, लगातार अपवर्तित होता है, उसमें रिफ्लेक्शन होता रहता है। उसका कारण क्या है कि आप लगातार क्या होता है, कम सघन माध्यम से अधिक सघन माध्यम की ओर जाते जाते हैं और जैसे जैसे माध्यम सघन होता है अपवर्तनांक क्रमिक रूप से क्या होता है, बढ़ता जाता है। तो फिर इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो तारे का प्रकाश है कि जब वो कम सघन से अधिक सघन माध्यम की ओर जाएगा तो वो अभिलंब की ओर क्या होता जाएगा, झुकता चला जाएगा, झुकता चला जाएगा, जिससे जो तारे की जो आभासी स्थिति है, देखिए अब ये यहाँ से देखने पर ये आभासी स्थिति दिखाई दे रही है और तारा तो यहाँ है, तो तारे की आभासी स्थिति क्या होता है, वास्तविक स्थिति से कुछ भिन्न प्रतीत होती है। अगर आप क्षितिज के निकट से देखेंगे, जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं, तो आपको कोई भी तारा अपनी वास्तविक स्थिति से क्या होगा, कुछ ऊंचाई पर प्रतीत होता है। तो अब तारे की जो आभासी स्थिति है वो तो वास्तविक स्थिति से बदल गई। अब ऐसे में एक और महत्वपूर्ण बात क्या है कि पृथ्वी के वायुमंडल की जो भौतिक दशाएं हैं, अवस्थाएं हैं, वो भी स्थायी नहीं है। तो तारे से आने वाला जो ये प्रकाश है उसकी किरणों का जो पथ है वो भी लगातार क्या होगा, थोड़ा-थोड़ा परिवर्तित होता रहता है। तो जिससे क्या होगा कि जो आंख में प्रवेश करने वाले जो तारे के प्रकाश की मात्रा है वो झिलमिलाती रहती है, कभी कम कभी ज़्यादा। तो ऐसे में क्या होगा कि फिर क्या होगा कि इस झिलमिलाहट से तारा क्या होगा, कभी तो आपको चमकीला प्रतीत होगा और कभी धुंधला। यही तारों की टिमटिमाहट का हमारा कारण है कि हमें तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। और इसमें हमें समझना होगा कि ये पृथ्वी के वायुमंडल में वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण ये घटना होती है। धन्यवाद।